हाई वीवर्स मेरे चैनल में आप लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है तो यह मैं थ्री मंत से तीन महिने से छेक महिने के बच्ची के लिए कैप बना रही हूं यह वाली और जिसे हमारी सरदी सुरवात में वो बच्चा हमारा तीन महिने का हो गया है तो तीन थे छे महिने में लगे तीन महिने बड़े अराम थे यह पहन सकेगा तो मैंने यहां पे 82 फंदे लिए हैं इस डिजाइन को डालने के लिए इस कैप में और यह मैं नौ नंबर से बना रही इसी है और यह खुब स्यूर्ट सा डिजाइन हमारा यह मैंने यहां पर 20 कलर मेरा टो कलर मै इसमें लगाये हैं जैसे यह मजेंटा EPA और यह लिए ग्रीन कलर लगाया है तो आप इसमें और ज्यादा भी गलर लगा सकते हैं तो मैं यहां पे इसका डिजाइन बताऊंग माजेंटा और यह अलिव ग्रीन कलर लगा है तो आप इसमें और ज्यादा भी क्लर लगा सकते हैं तो मैं आज यहां पर इसका डेज depending बताऊंगी और फिर मैं पूरी Hill month होचुकी है तो मैं इसकी हो गई है हमारी मैंने अपने बच्चे के सिर के हिसाब से बना रही हुए से तो आप अपने बच्चे के हेड के मताबिक भी बनाए और मूल मेरी यहां पे दोनों ही वर्दमान की बेबी बूल है यह जैसे यह हमारी देखे जैसे लच्छों की उन है यह और यह भी देखे तो मैंने इसको गोल येक और ये देखिए यहां पर डिजाइन में ने यहां पर डाले हैं एक दो तिन चार पांच चे साथ आठ नौ जन दस डिजाइन डालने के बाद फिर मैं ने यहां पर दो सीधे एक उल्टा दो सीधे एक उल्टा बनाया है और नीचे बॉर्डर में मैंने बनाया है दो सीधे दो उल्टे का बॉर्डर बनाया है और सिंपल मैंने यहाँ पर फंदे डाले हैं यह देखिए तो मैंने अपनी बूल को ट्रिपल करके डाले हैं यह वाले यहां जिस्ते की थोड़ी सी मोटी आ जाए तो इसकी लंबाईड देख लेते हैं कि हमारे यहां पे कितने डिजाइन दिने मैंने अभी यहां पे एक, दो, तीन, चार, पांच, चैस, ताथ, आट, नौ, दस और दस डिजाइन में हमने कितना इसको बना दिया सवा पांच, और पूरी देखें, यहां थे, यहां फंदे घटाने हैं तो कैप की शेप देनी है, हमने उपर ती कि कैसे बनाना इसको तो यहां पे यह 6 इंचि के करीब हो जाती है और इसकी चड़ाई नाप लेते हैं, कि इसकी चड़ाई कितनी हो जाती है तो 82 फंदे मैंने लिये हैं यहां पर 6 के multiple यह हमारा design है यह तो यह देखी यहां पर इसकी चड़ाई हमारी सवा 11 के करीवा सवा ठीक सवा 11,5 नहीं है खिंखना नहीं सवा 11 है तो अगर आपने थोड़ी बड़े बच्चे के लिए बनाना जैते मैं तो बना रही हूँ 3 से 6 मंद के लिए बच्चे के बना रही हूँ और अगर आपने साल भर के बच्चे के लिए बनाना है तो आप से इसके मल्टिपल फंदे डालने फिर उसके बार आप इस बिजन को डालने क्योंकि इसमें थोड़े फंदे ज्यादा ही लगते हैं क्योंकि ये बुनाई हमारे अंदर को खिषती है तो चली अब हम इसे शुरुबात करते हैं इस बुनाई को कि हमने इस बुनाई को कैसे बनाना है तो यहाँ पर एक कलर मैं लोगी यहाँ पर वाइट कलर से दूसरा थ्रेड हम अटेच कर लेते हैं यहाँ पर तो यहाँ पर पहला फंदा हमने जैसे बनाया हमने पहला फंदा कि पहला फंदा बनाया फिर दूसरा क्योंकि सिक्स के मल्टिपल हमने डिजाइन डाना इसको निगिनना हमने कॉन्पनी करना है यहाँ से देखिए दो फंदे बनाए हां मैंने यहाँ पर थोड़ा सा यह बॉर्डर डालने के बार दो तलाया मैंने बुनाई के लिए बेज बना लिया तो यह देखिए दो फंदे हमने बनाए फिर हमने दो फंदे स्लिप करने है तो बनाई के चार फंदे होगे दो फंदे हमने अभी और बनाने हैं तो फिर उसके बार हमने क्या करना है यहां से देखिए सिक्स के मल्टिपल हमारा डिजाइन है यह ए इसके आगे फिर हमने छे फंदे फिर मुनने हैं, दो, तीन, यहां से यहां तक छे, यहां से दो द चार छे, दो द चार छे, अब हमने पूरी स्लाइब में ऐसे ही करना है, चार फंदे बनाए, दो फंदे स्लिप करने है, तो यह हमारे चार चार की मल्टिपल हमारा, यहां सिक्स के मल्टिपल हमारा यह डिजाइन है, यह छे, छे फंदों की इसार थे, फिर हमने थ्रड पीछे यह हमारी और परल से हमने दो फंदे उतारने हैं, तो यह हमने चार फंदे बनाने है वाइट यह दो फंदे हमने ऐसे उतारे तो यह देखी यहां पर हमने पूरे स्लाइक कंप्लीट कर ली है अब उल्टी तरफ पे आजाई इसकी जो फंदे हमने बुने हैं उनको बुनना है जो हमने थलिप किये हैं इनको बिन बुन उतारे हैं तो उनको हमने ऐसे ही बुन लेना है और उनको उतार लेना है इन फंदों को हमने बुनना है और इन फंदों को ऐते ही बिन बुना ही उतार लेना है यो इस टार लेने हैं जितने वी अपनेवी सलाइई पर फंदे दाले होंगे हमने उलती तरब से ऐसे ही करना है ये डियाइन की अधी सलाई है हमारी संपनेड रो है इसको भी हमने लाश्ट के फंदियों को भी बना है तब आजाए इसकी तीसरी सलाई पे तो यहाँ पे हमने क्या करना है इन फंदों को यह वाले फंदे हमारे अंदर आएंगे इस वाले फंदे के अंदर दो फंदे हमारे इसमें आएंगे इसे तो यहाँ पे हमने अपना सेकंड कल्र लगाना है इस वाले फंदे को हमने यहा लेके आणा है और यह दो फंदे हमने यहां करने है जो हमारे इस दो फंदे हैं यह देखिए इन दोनों के बीच में यह वाले दो दो फंदे हमारे इधर आ जाएंगे और यह वाला एक फंद हमारा इस साइड आ जाएगा इसको बैक लूप से हमने एती लेना है और इन फंदों को हमने एती इसके अंदर करना है कि करिए और उल्टी सलाई हमने बाहर भूठ नंबर की सलाई से अगर आपका हात कर नहीं हमारी जैसे में अनदर तो यह बुना त्रक्क वाकों इसलिए आप क्या करेंド doable कि से अगर बना रहे हैं तो आपको सीधी तरब से 10 नमबर की सलाई से और उल्टी सलाई आपको 9 नमबर की लगानी होगी अगर आपका हाँ ठीक लूज है कि आप उल्टी सलाई आप लूज बुन सकते हैं तो आप ऐसे ही कर सकते हैं एक इस नंबर के सलाई से बना सकते हैं तब यह देखी यहां पर इसको थोड़ा से हमने डीला करना है और फिर अपने इन तीन फंदों को उतारे और वाइट वाले को हमने इसके अंदर लेके जाना है ऐसे यहां ले आए इसको थोड़ा आप डीला करें और बैक रूप से इसको ऐसे डालने फंदों को फिर हलके हां से ऐसे उतारके इनको जो यह वाला फंदा इसके आगे लेके आना इनको इनके पीछे करना है है कि मैं दो हमारे य Sydow हम ने शलिफ किये हैं उनकी दोनों एक कमद positives अगर अधर थोड़ा नीला कर एक इस तब बना सकते हैं अनला हैं एसी को ऐसे किया फिर इन दो फंदों को बनाया और इसको हलके हां से उतार के ऐसे उतार गिया फिर बैक लूप से दो फंदे हमने उठाये ऐसे और ऐसे किया और इसको उठालो आप पहले फिर लेफ्ट निडल पे आप ये दो फंदे आप फिर इसी पे चड़ा के इन तीनों फंदों को ऐसे सी यह हमारी चार सलाईयों का डीजाइन है रंग बदलते जाना जितने भी आपके पास कलर होंगे आप कलर लगाते जाएं और चार-चार सलाईया ऐसे हमने बनाते जाना है तो यह डीजाइन आप बच्चों के कैप में बच्चों के मोजों में बच्चों के स्वेटर में अगर आप बड़े बच्चे के स्वेटर बनाना बड़ों में भी कार्डिगन भी अपने लिए बनाना हो जैते बच्ची कुछी होने हैं हमारी अक्टर थ्रेड बच जाती है त तो यह देखिए हमारे यहां पे 6, 6 फंदे, 6 फंदे, 6 फंदे, तो लास्ट का एक हमारा ज्यादा था, तो मैं आप लोगों को डिजाइन बता रही हूं, इतने फंदे होने चाहिए थे हमारे यह, तो एक मेरे पास ज्यादा हो गया, तो कोई बात नहीं, तो अगर आप यहां भी रखता के हैं, सैड में, क्यूंकि सिलाई भी आ जाती है, यहां पे न, तो आपने पूरे सिलाई, यह हमारी चौछी सिलाई है, तो चौछी सिलाई को हमने ऐते ही, उलटा, उल्टा, बना देना है, तो दीख़ी Лच तो यहां पे मैंने, 8 सिलाई में उनके कंपलीट कर ल चार सलाईयां और बता देते हूं आप लोगों को इसमें अब हम तीसरा कलर लगाएंगे दिखा देते हूं कि आप लोगों को कैसा लगता है इसका तीसरा कलर अब मन चाहे कलर आपके पास थोड़ी थोड़ी थ्रड बची हुई है न आप उन सब उन का यूज कर सकते हैं और शेटर का शेटर बन जाएगा आपका और बच्ची खुची उने भी आपकी यूज हो जाएंगी और ये शेटर जो ऐसे आते हैं ये थोड़े गफ हो जाते इसलिए थोड़े न मोटी सलाई से बनाना आता है क्योंकि ये देखिए और थोड़ा न लू जहां से अगर आपका हाँ टाइट है तो थोड़ी मोटी सलाईयों से बनाएं आप और ये वाला जो मैं बना रही है नौ नंबर से बना रही हैं तो यहां पर मैंने ये पर्पल कलर लगाया है ये देखिए तीन फंदे ये बनने है बीच के दो फंदे हमें फिर स्लिप करने हैं अगले चार फंदे फिर बनाने हमें सीधे फिर चार फंदे आप बनने सीधे ये दो फंदे हमने स्लिप किये कि अग्या करना है जो फंदे हमने बुने है वो बुनने है जो त्लिप जो हमने इनको बिन बुना उतार रहा है उनको बिन बुना उतार लेना है तो ये देखी एक बार में आप लोगों को फिर बता देती हूं या तो आप ऐसे उतार ले अगर वैसे नहीं आता तो आप अगे और यह फंद हमने इन दो फंदों के आगे एत ले आएंगे ठीक फिर उसके बाद हमने इन तीन फंदों को पहले हमने बनाना है यह को अ तरट दूसरी लगाने देक हैं फिर थोड़ा से अपने पंडिन थोड़ा था अंगुठा रुगली की तह से पकड़ करने तो एक आप्टे किया थोड़ा फिर पीछे से आप टेक्विक लेकी निचे को आप शैसाथ उतार ले हूं अब इसके उठा लें फिर हमारी वाले फंदे हमने लट निडल पर उतार के फिर हमने इस स्लाइचे ऐसे ही इनको सीधा बना देना है सीधे बुनने हैं इस फंदे का दिहान रखें कि हमें फंदा उल्टा न हो जाए इसको सीधा कर लेना है फिर थोड़ा आप ऐसे कर लें ऐसे उतारा फिर इन दो फंदों को इसको यहां से पकड़के रखें ऐसे करके कि फंदे निकल न जाएं फिर ऐसे लिया यह फंदा सीधा है यह हमारे ऐसे ही कि यह ना क्या पीछे से न बनाए इसको फ्रेंट लूप से बनाएंगे जब हमारी यह फली ऐसे सीधी सीधी आएगी तो ऐसे हमने फ्रेंट लूप से बनाना है मैंने दोनों मैथड आप लोगं को बता दिये कि ऐसे भी कर सकते हैं जैसे हमने ऐसे डाला थोड़ा डीला किया सीधा ऐसे बनाया फिर हमने इन दो फंदों को बनाया और ऐसे उतार के थोड़ा इसको ऐसे खीच लिया ठीक जैसे कि हमारे बनाया शुकुर ना जाए इकट्टी ना हो जाए फिर इन दो फंदों को थोड़ा जिए जैसे मैं कर रही है ऐसे खीचा और इन दो फंदों को यूंकि इस तलाई हमारे आसानी से डल जाएगी इन में पिर ऐसे उतारा इस फंदे को पहले पकड़ा हमने फिर इन दो फंदों को हमने लेफ्ट नीडल पर उतार के तो राइट हैंड की नीडल से हमने इसे इन तीन फंदों को बुर्णा है यह देखिए जैसे हमारे यह फंदा उल्टा उल्टा हो गया इसको आप सीधा करकर ऐसे पिर ऐसे बना लें कि और उल्टी सलाई आप उल्टी निकाल दें मैं भी यह करके उल्टी सलाई उल्टी निकाल लेती हूं तो डिजाइन जहां तक मैं उमीद करती हूं कि आप लोगों को जरूर समय में आ गया होगा तो दोस्तों अगर आप मेरे इस डिजाइन को बनाया हो अगर बना रहे हो तो हमें बनाने के बाद आप जरूर बताएं कि हमने इस डिजाइन का कोई प्रजेक्ट बनाया है और कैसा बना है और कैसा लगा है बनके तो हमें कमेंड बॉक्स में जाकर जरूर बताएं और उल्टी तरफ से आप ना उल्टी स्लाई निकाल लें क्योंकि यह हमने बेस कलर लिया है और इसमें मैंने लिया है वाइट कलर तो आप अपने मर्जी से कोई सा भी बेस कलर रख सकते हैं जो आपके पास कलर जादा है और चोटे चोटे टुकड़ों से आप ऐसे यह डियाइन दो दो सलाई का आप यह डाल सकते हैं डियाइन हमारा चार सलाई का है लेकिन यह हमारे जो बीट में आ रहे हैं यह दो सलाई का डियाइन है यह तो आप ये देखें यहाँ पर ओलटी सलाइय आप ओलटी निकालें तो दोस्ता दीखें यहाँ पर मैंने यहाँ पर चार च्छारा क्याते हैं बारा सलाइयों में आप लूड़ों यह डिजैन बताया है और बारा सलाईों में तो उमीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरा ये डियन जरूर समझ में आ गया होगा तो दीखी दोस्तों यहाँ पर मैंने इन फंदों को सीधी सलाई से एक बुना और उल्टे को सीधे के सार घटा दिया है तो उल्टी तरब से हमने थारे फंदों को उल्टा बना लेना है तो देखी दोस्तों यहाँ पर उल्टी तरब जितने हमारे सलाई पर फंदे हैं किहां पर कोई उल्टा नहीं कोई सीधा नि मितल़े की जितने फंदे हमारे कोए है थारे फंदों को हमने पर्ल करना है यानि कि उल्टा उल्टा ही बनाना है ईससे में कर लेती हूं कि दिखिविश्ति यहां पर मैंने कुप सबाइब हैं परने से अच नहीं को ज़ाए. है जैसे हमने पहली सलाई में फंदे दिक्रीज किये थे एक बनाएंगे फिर दो का एक करेंगे फिर एक सीधा बनाएंगे फिर एक फ्रंट लूप से यठे डालना जैसे मैं डाल रहीं आप धियान से देखें फिर एक बनाया मैं लगे सीधा बनाया निट किया फिर दो का एक फ्रेंट लूप से हमने डालना है ऐसे करके फिर एक बुनना है हमने फिर दो का एक करना है एक बनाया मैं लगे सीधा बना लिया एक बुन लिया तो इतना मैं पूरी सलाई कर लेती हूं और उल्टी सलाई भी निकाल ल पूरू में हम एक बुन रहे हैं और दो का एक कर रहे हैं यहाँ पर दो का एक किया और पर फूरी उल्टी निकाल लेनी है तो देखे दोस्तो एक बार मैंने फिर अभी एक बुनना है दो का एक करना है दो का एक किया, फिर एक बनाया, वहना कि बुना asked, लगला कि बुना colonial मुचला को लगला हैild है तो एक हमने जिसलाई प्फंदें हें हमने ऐसे ही करते जाना है और इल्टी सलाई में इल्टी निकाल लेती हूं और हमारे को ये थाकी होगा तो दीकिए मैंने इन फंदों को निक्रीट करके उल्टी सलाइबी निकाल ली है तो फिर हम यहां पि फंदों की बारी है घटाने की फिर एक बनाई 9 दोका एक किया एक बुना मैं लीए कि करते जाना है और उल्टी तरफ से हमने कुई फंदा कुछ नहीं करना है और पूरे फंदों को हमने उल्टा ही बना देना है कि इसका डिजन थोड़ा एथे आएगा यह तो यह मैं पूरा कर लेते और उल्टी तरब से उल्टी सलाई निकाल लेती हूं तो यह देखिए लास्ट में दो का एक करना ऐसे कि ऐसे आएगा इसका तो देखिए दोस्ते यहां पर मेरे पास 24 फंदे थे 24 में थे मेरे पास अब फंदे हैं यहां पर 2, 4, 6, 2, 8, 10, 11 तो इसमें से हमने फंदे घटा लिये हैं एक बोन के दो का एक किया है अब हमने क्या करना यहां पर 11 फंदों को हमने दो दो बार करके ऐस अब लास्ट का फंदा हमारा आएगा तो इसको ऐसी ही बुन देंगे सिंगल अब हमने क्या करना है सुई में थ्रेड को डाल के न तो इन सारे फंदों को एक साथ हमने करने देना है तो यह मैं उल्टी से लाई निकालने हैं पहले तो दी की दो तो यहां पर मैंने अपनी थ्रेड को कट कर लिया है और यहां पर अब हमने क्या करना है सुई में इसको नीडल में इसको डाल लेना है ठीक तो इसको अब हमने क्या करना है इधर से डालेंगे इधर से नहीं इस से डालेंगे यहां पर यासे डाल लिया तो एक बार मैं फिर डाल देते हूं जिस्ते की थोड़ा यह पक्का हो जाए इन पांच फंदों को साथ फंदेते हैं हमारे पास ऐसे करके डाल लिया और यहां पर मैं एक पॉमपम लवाओंगी जो मैंने यहां पर कलर डाले हैं वाइट कलर और यह ओलिव ग्रीन और यह मजंटा कलर का तो पॉमपम मैंने अल्रेडी मैंने अपने चैनल पर आप लोगों को बताया हुआ है जो फ्रेड यहां पर यहां पर इसको छिल लेना है की मैं अर्दध कर लूँद से की यहां पर छोल नाए तो मैं एक बार आ आप लों को बता देती है थोड़ा सा सिल के वैसे तो मैंने बहुत बार सिलाई बताई है कि इसकी सिलाई हम कैसे करते हैं तो यह देखे यहां पर हमने क्या करना है इस सेड़ से पहले लूँगी यहां थे लिया के कैसे लिया एक बार हमने इधर से लेना है और एक बार हमने इधर से लेना है बताई है हमने सिलना है और यह दियान रखना कि हमारी जो सफेद की साथ सफेद ग्रीन की साथ ग्रीन यह एथे ही हमारा यह आना चाहिए उपर नीचे नहीं होने चाहिए तो यह मैं आप लोगों को थोड़ा यहां तक सिलके दुखा देती एथे पकलने आप एथे तो आपका यह जराता भी इधर उधर नहीं होगा यह देखे आथे तिलना आपको एक बार आपने दो टंके जो धागे इधर से एथे लेने है एथे लिया एक बार इधर से लिया यह दो तेरी की एथे तिलना हमने झाय हमने आपक बार इंगर मैं छोग्ग पसी ढहिए यह झाय हमानी चिसे आपके लिए विया हमें और खिलके जोग्थोन गोग और बार ogensाने आपको मैं पतार रिंग जेता हम में जेता हम ऊदर तो मैं ऐते ही इसको दोनों तरफ से जो हमारी थ्रेड है ना यहां से इधर को सिलूँगी और इधर से पूरा सिलूँगी देखें अपने यहां पर बराबर आते जाएंगे आप धियान रखें कि तो देखिये दोर तो यहां पर मैंने अपनी Carpro को सिल के complete कर लिया है और यहां पर आप लोग को यपी निए पता चल रहा है कि मैं ने यहां पर कहां सिल। इसका joint कहां है एक पल के लिए मैं भी भूलगी कि मैंने कहां थिला है जब मैंने यहाँ पर thread देखी तब पता चला कि यह है इसका joint है यह वाला तो जो हमारी इधर से thread बची थे इसको मैंने इधर से तिला है और extra जो हमारी thread होती है तो इसको हम ऐसे कर लेते हैं थोड़ी थोड़ी अंदर करके एथे निया कि छोड़ देना चाहिए तो लंबे-लंबे धागी अच्छे नहीं लगते हैं ऐसे उपर तक आप इसको ऐसे पिर कि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है क्योंकि मैंने आप लोगों को डिजाइन भी बताया है तो पॉम-पॉम वैसे मैंने बहुत बार अपने चैनल पे डाला है वहां पे आप जाके देख सकते हैं अगर आप लोग मुने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ह तो मैं यह पॉम-पॉम लगा लेती हूं फिर पूरा कंप्लीट करके आप लोगों को दिखाती हूं तो दोस्तों देखते हैं यहां पे हमने पूरी कंप्लीट करके सलाई करके देखते हैं इसकी लंबाई हमारी कितनी हो जाती है पूरी साथ ने पौने साथ के करीब है यह पौने साथ है यह तो देखिए दो तो यहां पर मैंने पंपम लगा के अपने कैप को कम्प्लीट कर लिया है तो यहां पर इसकी चोड़ाई लंबारी तो मैंने बता दी लेकिन मैंने यहां पर इसकी चोड़ाई नहीं बताई की हमारी 84 फंदों में चोड़ाई कितनी है सब्सक्रीफ गरीब है यह तो आप इसे के अकॉर्डिन जैसे छे के मल्टिपल हमें फंदे लिए हैं तो आप इससे ज़्यादा डाल सकते हैं बड़े बच्चे के लिए तो दोस्तों कहता लगा मेरा ये पंपं मैंने बनाया है ये और इसे पहले मैंने एक दूसरा बनाया वो अच्छा नहीं लगा मेरे को ये ज़्यादा ही आथा था ये गुदा गुदा था तो मेरे को ऐसा बनाना था ये खिला खिला था ये तो ये बच्चे को बहुत ही अच्छा लगता है ये तो दोस्तों कैसी लगी मेरी आज की पौम-पम और इसकी कैप की जो मैंने डीजैन बताया है और कैपभ कैसी लगी है तो कीमेंट करके आप जरूर बताए तो उम्मिद करती हूँ कि आप लोगों को मेरे आज के कैप बहुत अच्छी लगी होगी और इसी के साथ हम आज की वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं नेक्ट वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए बाए